हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल leega's finalysis में। मैंने अपने पिछले दो वीडियोस में swing trading से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स को आपको बताया था। मैंने अपने इस वीडियो में leega के CPR indicator में swing trading से रिलेटेड सारी सेटिंग्स को आपको एक्सप्लेन किया था, कैसे आप leega के CPR indicator को फ्री में एक्सेस कर सकते हैं और कैसे swing trading के लिए इसकी बेसिक सेटिंग्स कर सकते हैं। मैंने इसी वीडियो में swing trading के लिए यूज होने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण time frame and candle stick के बारे में भी आप सबको बताया था, जिसको यूज करके आप बड़े ही आसानी से एक इफेक्टिव और प्रॉफिटेबल swing trading कर सकते हैं। वहीं मैंने इस वीडियो में आपको swing trading से रिलेटेड दो बेहद महत्वपूर्ण स्ट्रैटेजीज को बताया था। ये कॉन्सेप्ट्स Value Area बेस्ड बहुत ही इफेक्टिव स्ट्रैटेजीज हैं, तो आप अगर चाहें तो ये दो वीडियो ज़रूर देखें। इन दोनों का लिंक मैंने ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाकर इन दो वीडियोस को आसानी से देख सकते हैं। अब इस वीडियो में हम लोग swing trading से रिलेटेड आगे के स्ट्रेटजीज को देखेंगे और जानेंगे कि कैसे CPR की मदद से आप इफेक्टिव और प्रॉफिटेबल swing trading ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं leega की फाइनेंशियल एनालिसिस finalysis. शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि यहाँ जो स्ट्रेटजीज मैं आपको बताने वाला हूँ वो प्योरली CPR बेस्ड स्ट्रेटजीज हैं एंड मोस्टली फ्रैंक ओचोआ के कॉन्सेप्ट से डायरेक्टली इंस्पायर्ड हैं। तो आप चाहें तो इस बुक को रेफर कर सकते हैं। इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को मैंने अपने कुछ इनपुट्स और एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों को बड़े ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश की है। ठीक है, चूंकि ये कई कॉन्सेप्ट्स हैं और मैंने हर एक को ऑलरेडी अपने प्रीवियस वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, ऑल्दो वो इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सप्लेन किया गया है, but underlying basic concept same है swing trading के लिए भी। सिर्फ swing trading के केस में आपको पाँच मिनट का कैंडल ना यूज़ करके थर्टी मिनट्स या हायर टाइम पीरियड का कैंडल यूज़ करना है और डेली CPR टाइम फ्रेम की जगह वीकली या मंथली टाइम फ्रेम यूज़ करना है in case of swing trading. Alright, ये सेटिंग्स मैंने अपने पिछले वीडियोस में अच्छे से बताया हुआ है आप लोगों को, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वो वीडियो ज़रूर देखें। ऑलराइट, तो मैं अब आने वाले स्ट्रैटेजीज और कॉन्सेप्ट्स को बहुत डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगा, बल्कि एक एक एग्जाम्पल से हर एक कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे। हाँ, हर कॉन्सेप्ट के साथ साथ अपने वीडियो के रेफरेंस और उनके लिंक भी आपको दे दूंगा, जहां से आप इन कॉन्सेप्ट्स को और डिटेल में समझ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इन्हें एक एक करके समझते हैं। तो हमारी पहली स्ट्रैटेजी है CPR acts as a magnet and repellent. तो मैंने ये कॉन्सेप्ट अपने इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया है डिटेल में, आप चाहें तो इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं।
प्राइसेस CPR के अलोंग मूव करते हैं। जब भी प्राइसेस CPR से दूर जाने की कोशिश करती हैं तो CPR उन्हें अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, जैसा कि यहाँ आप इस चार्ट में देख सकते हैं। प्राइसेस पहले ऊपर जाने की कोशिश की, then CPR started acting as a magnet और प्राइसेस को CPR ने अपनी ओर वापस पुल बैक किया। कुछ देर कैंडल्स CPR के अलोंग ट्रेड की, उसके बाद आप देख सकते हैं it started acting as a repellent और प्राइसेस अगेन CPR से दूर जाने की कोशिश करने लगी। And after some time again CPR ने एक Magnet की तरह काम किया और इसे वापस अपनी ओर पुल किया। तो आप देख सकते हैं कि कैसे प्राइसेस CPR के अलोंग मूव करती हैं। ये पहले इनसे दूर जाने की कोशिश करती हैं और जब सफिशिएंटली दूर चली जाती हैं तब CPR Magnet की तरह काम करता है और इसे वापस अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है। आप इस कॉन्सेप्ट को swing trading के लिए भी यूज कर सकते हैं। जब भी प्राइसेस CPR से सपोर्ट लेकर ऊपर जाने की कोशिश करें तब ऐसे केसेस में आप एक लॉन्ग ट्रेड ले सकते हैं। और जब आप देखें कि CPR प्राइसेस को रिपेल कर रहा है नीचे की तरफ, तब उस केस में आप एक शॉर्ट ट्रेड ले सकते हैं। और इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए आप swing trading में 30 मिनट्स या हायर के कैंडल स्टिक के साथ leega का वीकली या monthly CPR time frame use करते हुए बड़े आसानी से आप एक swing trade ले सकते हैं। ठीक है, तो हमारी सेकेंड Strategy है Ascending and Descending CPR का। यह है वो Reference Video जिसे आप देखकर इसे और डिटेल में समझ सकते हैं। CPR एक कमाल का इंडिकेटर है। ये हमें मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड को बड़े ही आसानी से दिखा देता है। जब भी रिलेटिव वीक्स के CPR Ascending ऑर्डर में बनने लगे, यानी कि नेक्स्ट वीक का CPR पिछले वीक के CPR से ऊपर की ओर लगातार बनना शुरू हो जाए, तब हमें समझ जाना है कि मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बुलिश सेंटिमेंट है। जैसा कि आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं, वीकली CPR कॉन्जिक्यूटिव वीक्स में लगातार ऊपर की ओर बन रहे हैं, तो इसका क्लियर इंडिकेशन है कि मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बुलिश सेंटिमेंट है और ये आइडियल सेटअप है एक लॉन्ग swing trade लेने का। तो एक असेंडिंग मार्केट में जब भी कैंडल CPR की ओर रिट्रेस करे और एक सपोर्ट बनाए और वहां से बाउंस बैक करे, तब आपको एक लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करनी है। तो आप यहाँ देख सकते हैं जब भी कैंडल डाउनवर्ड रिट्रेस कर रही हैं उसके बाद एक बाउंस बैक आपको मिल रहा है, बहुत ही अच्छा। तो आप ऐसे केसेस में जब भी कैंडल CPR की ओर रिट्रेस करके वहां सपोर्ट लेकर के बाउंस बैक करे, तब आपको एक लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करनी है। यहाँ आपको जो स्टॉप लॉस रखनी है वो CPR के नीचे रखनी है, क्योंकि ऐसे स्ट्रॉन्ग बुलिश मार्केट में कैंडल्स के लिए CPR को ब्रेक करना आसान नहीं होता है। तो CPR को आप स्टॉप लॉस रख के एक लॉन्ग पोजीशन बना करके आप एक अच्छा swing trading ले सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट Strategy है Virgin CPR का। यह है मेरा Reference Video जहां मैंने Virgin CPR को बहुत ही डिटेल में और कई एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन किया है। आप चाहें तो इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं अगर आप इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल में जानना चाहें तो।
तो जैसा कि हम जानते हैं, किसी भी ट्रेडिंग वीक में अगर एक भी कैंडल CPR को टच ना करे तो उस वीक का CPR एक Virgin CPR कहलाता है और यह एक आने वाले वीक के लिए एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करती हैं। जैसा कि आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं, ऑन दिस पर्टिकुलर वीक एक भी कैंडल ने CPR को टच नहीं किया, तो इस केस में ये Virgin CPR बन जाता है इस वीक का, जो आने वाले वीक के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करती हैं। इस केस में ये एक सपोर्ट का काम कर रही हैं और जब भी कैंडल्स आने वाले वीक में इस जोन के आसपास पहुंचे तो आपको एक्स्ट्रा कॉशियस हो जाना है, क्योंकि कैंडल्स को इन जोन्स को एक बार में तोड़ना आसान नहीं होता। वो जनरली यहाँ से रिटर्न करने की कोशिश करती हैं। तो आपने अगर शॉर्ट पोजीशन बनाया है और कैंडल्स Virgin CPR के आसपास पहुंचे तब आपको वहां एग्जिट कर जानी है। आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लें, क्योंकि कैंडल्स के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाली है। आप यहाँ देख सकते हैं कि जैसे ही कैंडल्स Virgin CPR को टच किया, वहां से इसने एक रिट्रेस किया और हमें एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला। ठीक है, ये स्ट्रैटेजी बहुत ही इफेक्टिव स्ट्रैटेजी है और मार्केट में Virgin CPR का कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे से काम करता है। इसलिए मेरे उस Reference Video को आप जरूर देखें जहां मैंने इस कॉन्सेप्ट को और भी बहुत डिटेल में बताया है विथ लॉट ऑफ एग्जाम्पल्स। ठीक है, और ठीक अपोजिट काम करता है in case of long position. अगर किसी भी वीक में आपको एक Virgin CPR देखे तो ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेंगी और कैंडल्स जब इस लेवल पे पहुंचे तो आपको अपना लॉन्ग पोजीशन एग्जिट कर देना है, क्योंकि एक बार में इस जोन को कैंडल्स को क्रॉस करना आसान नहीं होता और जनरली यहाँ से कैंडल्स रिट्रेस करती हैं वापस नीचे की ओर। तो यहाँ मैंने आपको एग्जांपल से समझाया है। मान लीजिए ये एक Virgin CPR है और ये Virgin CPR जोन हो जाता है नेक्स्ट वीक के लिए। अगर नेक्स्ट वीक में आपने लॉन्ग पोजीशन बनाया है और कैंडल्स इस जोन के आसपास पहुंचे तो आपको वहां पे पोजीशन एग्जिट कर जानी है, क्योंकि बहुत चांसेस है मार्केट यहां से रिट्रेस कर सकता है। ऑलराइट, अब बारी है नैरो एंड Wide CPR का। इस कॉन्सेप्ट का Reference Video ये है। आप जानते ही हैं जब भी वीकली टाइम फ्रेम में एक नैरो CPR बने तो हम एक ट्रेंडिंग मार्केट एक्सपेक्ट कर सकते हैं and based on the market sentiments that is either bullish और बेयरिश, हम एक अच्छा ट्रेड ले सकते हैं। तो आप इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर वीक में एक बहुत ही नैरो CPR देखने को मिला है और आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर वीक में मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग बुलिश सेंटिमेंट दिखाई है। तो ऐसे केसेस में जब आपको एक नैरो CPR दिखे और साथ ही साथ प्रीवियस वीक हाई और R1 level एक अच्छे कैंडल के साथ ब्रेकआउट करता हुआ दिखे तो आप बड़े ही श्योरिटी के साथ एक swing trade ले सकते हैं यहाँ पे विथ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस। ऑलराइट, जैसा कि आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं कि जैसे ही कैंडल्स ने प्रीवियस वीक हाई को ब्रेक किया है तो हमें एक बहुत ही अच्छा अप ट्रेंड देखने को मिला है। ऑलराइट, ठीक इसके अपोजिट होता है Wide CPR के केस में।
जैसा कि आप इस पर्टिकुलर वीक में देख सकते हैं कि हमें एक वाइड रेंज CPR देखने को मिला है और इस पर्टिकुलर वीक में आप देख सकते हैं मार्केट काफ़ी चॉपी रहा है। मार्केट CPR और प्रीवियस वीक लो के अराउंड ही पूरे वीक ट्रेड करती रही हैं। तो ऐसे मार्केट में हमें काफ़ी सावधानी से ट्रेड करनी है क्योंकि ये हमें एक अच्छा ट्रेंड नहीं देता है और ऐसे केसेस में swing trade करना आसान नहीं होता है अनलेस अनटिल आपने कुछ एक्सपीरियंस गेन किया हुआ है और आपने इनफ बैक टेस्टिंग की है। अदरवाइज जनरली जितना बड़ा वीकली CPR रहेगा मार्केट उतना ज़्यादा चॉपी रहेगा। ऑलराइट, तो इन नटसेल नैरो CPR मतलब एक trending market and wide CPR मतलब एक चॉपी मार्केट या साइडवेज मार्केट। ऑलराइट, CPR से रिलेटेड लास्ट कॉन्सेप्ट है Value Area Relationship का, या आप इन्हें लूजली CPR रिलेशनशिप भी कह सकते हैं। आप इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल में समझने के लिए। मैंने एक टेबल में इन सारे Value Area Relationship को समराइज किया है। आप देख सकते हैं कि आप दो कॉन्जिक्यूटिव वीकली CPR के रिलेशनशिप को कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं अपने swing trading के लिए। अगर हायर वैल्यू CPR बन रहा है तो ये एक बुलिश ट्रेंड को दिखाता है, वहीं लोअर वैल्यू CPR बेरिश ट्रेंड को दिखाता है। इनसाइड CPR एक ब्रेकआउट को दिखाता है, वहीं आउटसाइड CPR एक साइडवे मार्केट को दिखाता है। मैं इनके डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, बल्कि आपको बस दो एग्जाम्पल से ये क्विकली समझाने की कोशिश करूंगा। और हाँ, मैं एक बार फिर बता दूं कि किसी भी स्ट्रैटेजी को समझने में आपको कोई भी डिफिकल्टी हो तो आप उसका इंट्राडे वाला Reference Videos ज़रूर देख लें। इंट्राडे और swing trading के अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल सेम हैं, बस टाइम फ्रेम का डिफरेंस है। ऑलराइट, तो यहाँ आप एक इनसाइड वीकली CPR को देख सकते हैं, जहाँ नेक्स्ट वीक का CPR प्रीवियस वीक के CPR के बिल्कुल अंदर बना है, यानी लास्ट वीक के CPR ने इस वीक के CPR को टोटली इनगल्फ किया हुआ है। यह एक बहुत ही अच्छा CPR सेटअप है। ऐसे वीक्स जनरली काफ़ी ट्रेंडिंग होते हैं और जनरली जिस भी डायरेक्शन में मार्केट मूव करे आप इस मूव को ट्रस्ट कर सकते हैं और एक डायरेक्शनल ट्रेड ले सकते हैं। जैसा कि आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं, मार्केट ने CPR पे सपोर्ट लिया और यहाँ से रिट्रेस किया and you can see a good upward movement. तो ऐसे इनसाइड CPR जनरली एक ट्रेंडिंग मार्केट को दिखाते हैं और ऐसे केसेस में या तो अपवर्ड या डाउनवर्ड हमें एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलता है। इनसाइड CPR के ठीक अपोजिट है आउटसाइड CPR, जहां नेक्स्ट वीक का CPR पिछले वीक के CPR को बिल्कुल ढक लेता है। तो यहां आप देख सकते हैं कि इस वीक के CPR ने लास्ट वीक के CPR को टोटली इनगल्फ किया हुआ है। जनरली ये एक साइडवेज मार्केट को दिखाता है। ऐसे वीक्स जनरली चॉपी होते हैं और यहाँ एक क्लियर ट्रेंड मार्केट में नहीं दिखता है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर वीक में मार्केट ऑलमोस्ट एक चैनल के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, यानी कि मार्केट साइडवेज है। आप ऐसे मार्केट थोड़ा कॉशियसली ट्रेड कर सकते हैं और छोटा पोजीशन बनाएं। Keep your position light and trade cautiously. ठीक है, तो ये है इनसाइड और आउटसाइड CPR के कॉन्सेप्ट।
मैं जानता हूं कि कई कॉन्सेप्ट्स और स्ट्रैटेजीज हो गई हैं इस वीडियो में। एक बार में ही सबको समझना और इम्प्लीमेंट करना आसान नहीं होता है। आप चाहें तो इस वीडियो को फिर से रेफर कर सकते हैं और हर एक स्ट्रैटेजी को डिटेल में देख सकते हैं मेरे रेफरेंस वीडियो के साथ। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है प्रैक्टिस एंड बैक टेस्टिंग। आपको ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट लगानी है, न सिर्फ इन कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए बल्कि साथ ही साथ इन्हें इम्प्लीमेंट करने की भी। ज़्यादा से ज़्यादा बैक टेस्ट करें तभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा और आप कॉन्फिडेंटली एक ट्रेड ले सकते हैं। CPR के कॉन्सेप्ट्स ना सिर्फ इंट्राडे में बहुत अच्छे से काम करते हैं बल्कि swing trading में भी उतनी ही इफेक्टिवली काम करती हैं। बस आपको इन्हें अच्छे से इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है। आप इन कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझें, इन्हें बैक टेस्ट करें और फिर एक छोटे पोजीशन के साथ लाइव मार्केट में शुरुआत करें। आप देखेंगे with experience and enough practice आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा एंड विथ टाइम आप देखेंगे कि आप एक इफेक्टिव और प्रॉफिटेबल swing trading कर सकते हैं। Swing trading एक बहुत ही रिवार्डिंग ट्रेडिंग मेथड है। अगर यह अच्छे से किया गया विथ प्रॉपर एनालिसिस तब यह काफ़ी प्रॉफिटेबल रहता है। पर्टिकुलरली जो लोग लगातार अपने सिस्टम के सामने नहीं रह सकते और इंट्राडे नहीं कर सकते, जैसे ऑफिस गोअर्स, उनके लिए swing trading एक बहुत ही अच्छी ट्रेडिंग Strategy है। CPR जितने अच्छे से इंट्राडे के लिए काम करता है उतने ही अच्छे से swing trading में भी इफेक्टिव है। I want you all to use these strategies and give a new dimension to your trading prowess. कैसा लगता है मेरा एफर्ट आप सबको कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपका प्यार और सपोर्ट ज़रूरी है leega के ग्रोथ के लिए। On that note, I am signing off. To take care of yourself and your loved ones. Stay healthy, stay happy. Bye bye.